रविवार को लापता हुई बांग्लादेशी एक्ट्रेस राइमा इस्लाम शिमू की लाश एक बोरे में बंद मिली। शिमू के दो टुकड़े करने के बाद उनकी लाश बोरे में बंद करके फेंकी गई थी। पुलिस के मुताबिक शव ढाका के केरानीगंज में आलियापुर इलाके में हजरतपुर ब्रिज के पास सड़क किनारे सोमवार की सुबह मिला। यूपी के विधानसभा चुनावों में अब समाजवादी पार्टी को तृणमूल कांग्रेस का भी साथ मिला। टीएमसी प्रमुख और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी अब यूपी में सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव के साथ वोट मांगेंगी। आगामी आठ फरवरी को ममता बनर्जी राजधानी लखनऊ में सपा की एक वर्चुअल रैली को संबोधित करेंगी। भीम आर्मी के प्रमुख चंद्रशेखर आजाद ने नोएडा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान किया कि वो यूपी में अकेले दम पर चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने कहा कि हम परिवर्तन की लड़ाई लड़ रहे हैं। चंद्रशेखर ने दावा किया कि अखिलेश की उनसे पच्चीस सीटों पर बात हुई थी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कांग्रेस पर निशाना साधा। सीतारमण ने कहा कि देवास मल्टीमीडिया का सौदा धोखाधड़ी का था। कांग्रेस ने समय संसाधनों का सिर्फ दुरुपयोग किया। सीतारमण ने कहा कि यूपीए के समय दो हज़ार ग्यारह में यह सौदा रद्द किया गया था। एन सी एल ए टी ने देवास मल्टीमीडिया बंद करने को कहा था, जिसको सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी। उसी चुनौती के मामले में कोर्ट ने एन सी एल ए टी के फैसले को सही ठहराया। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच बुधवार से तीन मैचों की वनडे सीरीज शुरू होने जा रही है। दोनों टीमों के बीच पहला वनडे मुकाबला पाल के मैदान पर खेला जाएगा, जहां के एल राहुल पहली बार पचास पचास ओवर फॉर्मेट में टीम इंडिया की कमान संभालते नजर आएंगे। रोहित शर्मा के चोटिल होने के बाद के एल राहुल को वनडे टीम का कप्तान बनाया गया है।
E M S T V के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। साथ ही E M S news app download करें।